Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा और आसान डिजाइन लाई हूँ जिसको आप किसी भी प्रोजेक्ट पर बना सकते हो। बट ये Ladies sweater और बच्चों की sweater में बहुत ही प्यारा लगेगा। jacket, blouse, shawl, muffler किसी पर भी आप इसको बना सकते हो। तो चलिए सीधा बढ़ते हैं वीडियो की ओर। अगर आपको डिजाइन और वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आप सीधा इस डिजाइन की ओर। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपने इवन नंबर में फंदे रखने हैं, जैसे दो, चार, छह, इस तरह से आपने फंदे Knitting नीडल में लगाने लेने हैं। मैंने यहाँ पर लगाए हैं टोटल थर्टी फोर स्टिचेस। तो चलिए अब हम इसको पहली रो से बनाना स्टार्ट करते हैं। अब देखिए ये हमारी रो वन है। राइट साइड से पहली रो सीधी तरफ से क्या करेंगे, पहला फंदा ऐसे उतारा जो हमारा एज स्टिच है। अब उसके बाद देखिए आगे वाले जो दो फंदे हैं, ये दो फंदे ये हम दो बनाएंगे, एक फंदा हम बनाएंगे पीछे की तरफ से और हम ये बनाएंगे। देखिए दो का एक फंदा हमने बना लिया, इसको आपने अभी छोड़ना नहीं है। फिर हम धागे को यूं घुमाएंगे और इनको एक बार फिर से पीछे की तरफ से सीधा बनाएंगे। इस तरह से बना लिया। देखिए दो से हमने ये तीन फंदे बना लिए। अब फिर से आपने इसको छोड़ना नहीं है। अब देखिए ये जो पहले वाला फंदा है इसको अब हम पीछे की तरफ से सीधा बना लेंगे। इस तरह से धागे को घुमा के सीधा बना लेंगे। तो ये हमने दो से चार फंदे यहाँ पर बना लिए। देखिए एक, दो, ये देखिए यहाँ पर हमारा एक फंदा, एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे हमने दो से बना लिए। फिर इनको छोड़ देना है। फिर बीच में हम दो फंदे ऐसे ही सीधे बनाएंगे, वन, टू। फिर आगे वाले दो फंदों में फिर से देखिए यही रिपीट करेंगे हम। यहां से हमारा रिपीट फिर से स्टार्ट हो जाता है। क्या करेंगे, पहले दो फंदे पीछे की तरफ से, दो फंदों का एक बनाया, फिर धागे को घुमाया, फिर फिर से इनको पीछे की तरफ से सीधा बनाया। फिर अब हम ये पहले वाला फंदा सीधा बनाएंगे, वो भी पीछे की तरफ से। इस तरह से हम दो से ये चार फंदे यहाँ पर बनाते हैं। देखिए एक, दो, तीन और ये चार, और इनको छोड़ देना है। उसके बाद दो फंदे हम ऐसे ही सीधे बनाएंगे, वन, टू। देखिए फिर से वही रिपीट करेंगे। दो फंदों का पीछे की तरफ से पहले एक फंदा बनाया, फिर धागे को घुमाया, फिर फिर से इनको सीधा बनाया, फिर अब पहले वाला फंदा पीछे की तरफ से सीधा बनाएंगे और इन दोनों को फंदों को सिलाई से उतार देंगे और दो फंदे सीधे। तो इसी तरह से देखिए आपने पूरी रो ये कंप्लीट करनी है और लास्ट में आपके पास बचेंगे तीन फंदे, वो आपने ऐसे ही सीधे बना लेने हैं।
अब देखिए पहली रो मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। लास्ट के तीन फंदे मेरे पास बचे हैं, वो हम सीधे बना लेंगे, ऐसे ही सीधे बनाएंगे। तो अब आ जाइए रो टू में, रॉन्ग साइड से दूसरी रो है हमारी ये उल्टी तरफ से। देखिए इस रो को भी आप ध्यान से देखिएगा, क्या करेंगे हम यहाँ पर, पहला फंदा उल्टा उतारा, ये जो तीन फंदे हमने ऐसे ही सीधे बनाए थे लास्ट में, इनको हम उल्टा बना लेंगे, वन टू और ये थ्री। अब देखिए धागा हम पीछे की तरफ ले जाएंगे। अब देखिए जो दो से हमने चार फंदे बनाए थे यहाँ पर, उसमें देखिए पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागे को आगे लाएंगे और ये तीन फंदे हम इकट्ठे बना लेंगे उल्टे। तीन का एक फंदा हम ये करेंगे यहाँ पर, देखिए इस तरह से हम तीन का ये एक फंदा बना लेंगे और इनको छोड़ देंगे। अब जो दो फंदे हमने बीच में सीधे बनाए थे इनको हम उल्टा बनाएंगे, दो फंदे हमारे ये उल्टे पड़ेंगे बीच में। फिर धागे को पीछे देखिए फिर से हमारा रिपीट यहाँ पर स्टार्ट हो गया। ये चार फंदे आगे, चार दो, दो से हमने चार फंदे बनाए थे, उसमें पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागे को आगे लाएंगे और तीन फंदों का एक फंदा बना लेंगे और बीच में दो फंदे हम ऐसे ही उल्टे बनाएंगे। इस तरह से देखिए फिर से देखिए दो का ये चार फंदे हमने बनाए थे, इसमें पहला फंदा सीधा और तीन फंदों का एक फंदा। इस रो में हमारे ये फंदे बराबर हो जाते हैं, जितने हमारे शुरू में फंदे थे उतने ही हमारे इस रो में बराबर हो जाते हैं और बीच में दो फंदे हम ऐसे ही उल्टे बनाएंगे। तो इसी तरह से देखिए आपने इस पूरी रो को कंप्लीट करना है। इस तरह से देखिए इस रो के लास्ट में देखिए हमारे पास ये, ये दो के चार फंदे हमने बनाए थे और ये लास्ट का फंदा है, तो इसमें ये वाला फंदा हमारा सीधा पड़ेगा और ये तीन का एक फंदा बनेगा और लास्ट का फंदा उल्टा। अब आ जाइए रो थ्री में राइट साइड से। देखिए पिछली रो में हमने यहाँ पर ये तीन का एक फंदा बनाया था और ये लास्ट का फंदा हमारा उल्टा आया था। तो यहाँ पर अब देखिए क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर पहले तीन फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू और ये थ्री। अब देखिए जो बीच में हम दो फंदे ऐसे ही सीधे बना रहे थे, अब उसमें हम ये डिजाइन डालेंगे और जो दो फंदों में हमने डिजाइन डाला था उनको हम ऐसे ही सीधा बनाएंगे। यहाँ से हमारी फिर से फर्स्ट रो रिपीट होगी, सिर्फ यहाँ पर फर्क इतना है कि यहाँ पर पहले हम तीन फंदे सीधे बना लेंगे। तो देखिए क्या किया था, फिर से एक बार यहाँ पर देख लीजिए। आगे वाले तीन फंदे पहले ऐसे सीधे बनाए, उसके बाद आगे वाले दो फंदों में वैसे ही डिजाइन डालेंगे। पहले सीधा बनाया, फिर धागे को घुमाया, फिर से एक बार सीधा बनाया और अब हम पहले वाला फंदा सीधा बनाएंगे और इनको छोड़ देंगे। अब बीच में दो फंदे ऐसे ही सीधे बनाएंगे, टू, और आगे वाले दो फंदों में फिर से हम डिजाइन डालेंगे।
इस तरह से धागे को घुमाया, फिर से सीधा बनाया और अब पहला फंदा सीधा बनाएँगे पीछे की तरफ़ से और इनको छोड़ देंगे और दो फंदे सीधे। तो इसी तरह से देखिए आपने ये पूरी रो भी कंप्लीट करनी है और इस रो के लास्ट में देखिए आपके पास बचेंगे, एक ही फंदा बचेगा, इन दो फंदों में हमारा डिज़ाइन आएगा और ये लास्ट का फंदा हमारा सीधा पड़ेगा। अब आ जाइए रो फोर में रॉन्ग साइड से, जो कि हमारे इस डिज़ाइन की लास्ट रो है। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हमने पिछली रो में देखिए लास्ट का फंदा सीधा बनाया था और यहाँ पर हमारा ये डिज़ाइन आया था। तो अब देखिए ये पहला फंदा यहाँ पर हम उल्टा पकड़ लेंगे, ऐसे ही उतार लेंगे, फिर हम धागे को पीछे ले जाएँगे। अब देखिए ये जो दो से चार फंदे बनाए हैं उसमें फिर से हम पहला फंदा सीधा बनाएँगे, धागे को आगे लाकर तीन फंदों का एक फंदा हम बनाएँगे इस तरह से देखिए, और फिर दो फंदे बीच में उल्टे बनाएँगे, टू, धागा पीछे करके जो तीन चार, दो फंदों का चार फंदे बनाए थे उसमें एक फंदा, पहला फंदा सीधा पड़ेगा और तीन फंदों का हम एक फंदा बनाएँगे इस तरह से। तो इसी तरह से देखिए आपने इस पूरी रो में करते जाना है और लास्ट में देखिए जो तीन फंदे हमारे हमने सीधे बनाए थे उनको हमने ऐसे ही उल्टा बना लेना है। अब देखिए फोर्थ रो भी मैंने रॉन्ग साइड से कंप्लीट कर ली है और देखिए यहाँ पर आपको डिजाइन भी दिख रहा होगा। तो अब आपने रो वन से लेके रो फोर तक कंटिन्यू करना है, जितना भी आप डिजाइन डालना चाहते हो। इस डिजाइन का, इस डिजाइन को अगर बनाना चाहते हो तो वूल थोड़ी सी आपको एक्स्ट्रा लेनी पड़ेगी, क्योंकि इस तरह के डिजाइन में वूल थोड़ी सी एक्स्ट्रा लगती है। तो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी तरह से और डिजाइन सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay tuned.